Hello everyone, welcome to my Attharv Classes YouTube channel. तो आज हम देखने वाले हैं क्रिया विशेषण। प्रीवियस लेक्चर में हमने क्रिया के बारे में देखा था। तो देखो, क्रिया विशेषण मीन्स क्या? जो शब्द क्रिया की विशेषता बताता है उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं और इंग्लिश में क्रिया विशेषण को एडवर्ब कहते हैं। तो देखो, यहाँ मेज के ऊपर जग रखा है, तो जग कहाँ रखा है? तो मेज के ऊपर रखा है। सेकंड सेंटेंस को, रीमा बहुत हंसती है। रीमा बहुत हंसती है। तीसरा सेंटेंस देखो, चीता तेज दौड़ता है। चीता कैसा कैसा दौड़ता है? तो चीता तेज दौड़ता है। आज रविवार है, तो आज कौन सा वार है? रविवार है। तो उपरोक्त वाक्यों में लिखे रंगीन शब्द ऊपर, बहुत तेज और आज कार्य की विशेषता बता रहे हैं। ये शब्द क्या है? क्रिया विशेषण शब्द है। तो क्रिया विशेषण शब्द किसे बोला जाता है? जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। ये तो क्लियर होगा, हो गया होगा आपका क्रिया विशेषण मीन्स व्हाट। तो क्रिया विशेषण मीन्स जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। अब देखो क्रिया विशेषण के भेद। तो क्रिया विशेषण के भेद कितने होते हैं? तो क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं। तो पहला वाला कौन सा है? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। तो देखो, स्थानवाचक क्रिया विशेषण क्रिया के होने के स्थान की विशेषता बताते हैं, जैसे अंदर, बाहर, दूर, यहाँ, वहाँ, पास, नीचे, दाएं आदि। उदाहरण, कहाँ जा रहे हो? तो अंदर बहुत गर्मी है। तो स्थानवाचक विशेषण मीन्स व्हाट? तो स्थानवाचक विशेष विशेषण मीन्स क्रिया विशेषण, क्रिया के मतलब स्थान का बोध होता है, क्रिया अंदर होती है या बाहर होती है, तो उसको क्या बोला जाता है? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। सेकंड वन देखो, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो परिमाणवाचक क्रिया विशेषण क्रिया की मात्रा या परिमाण बताते हैं, जैसे अधिक, उतनी, कम, जितनी, एक आदि। मतलब परि परिमाण बताते वाले बताने वाले शब्द को आ, कौन मतलब क्या बोलते हैं? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो उदाहरण देखो, आप अधिक बोलते हो, तो ये क्या है? अधिक क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। बच्चा खाना कम खाता है, तो कम क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है।
थर्ड वन देखो, कालवाचक क्रिया विशेषण। कालवाचक क्रिया विशेषण क्रिया के होने के समय की विशेषता है, जैसे आजकल, तुरंत, कल, अब, तब, अभी, जब आदि। उदाहरण, राम कल आया था, अब मैं स्कूल जा रही हूँ। तो कालवाचक क्रिया विशेषण मीन्स व्हाट? तो कालवाचक क्रिया विशेषण मीन्स क्रिया का होने का समय और उसकी विशेषता बताने वाले शब्द को कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। फोर्थ वन देखो, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। रीतिवाचक क्रिया विशेषण क्रिया के होने की रीति या ढंग की विशेषता बताते हैं, जैसे तेज, धीरे धीरे, जैसा, वैसा, फटाफट आदि। उदाहरण देखो, रमेश धीरे धीरे बोलता है, तो रमेश कैसा बोलता है? धीरे धीरे बोलता है, तो उसकी मतलब रीत पता चलती है हमें, तो उसको क्या बोला जाता है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण बोलते हैं। वह तेज भागता है, तेज क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। तो रीतिवाचक क्रिया विशेषण मीन्स व्हाट? तो रीतिवाचक क्रिया विशेषण क्रिया के होने की रीत या ढंग को बता, ढंग की जो विशेषता बताते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? रीतिवाचक विशेषण बोलते हैं। निम्नलिखित शब्दों में से क्रिया विशेषण शब्दों पर गोला लगाइए। राम, भीतर, वह, तो वह क्या है? सर्वनाम है। राम क्या है? नाम है, संज्ञा है, संज्ञा। और भीतर क्या है? विशेषण है, क्रिया विशेषण है। फुटबॉल रहा है आजकल, आज क्या, आजकल क्या है? क्रिया विशेषण है। फुटबॉल क्या है? संज्ञा है। और रहा है क्रिया है। तेज, कार्य, सूरज, सूरज संज्ञा है, कार्य क्रिया है, और तेज क्या है? क्रिया विशेषण है। उसके कम हंसना, तो उसके क्या है? सर्वनाम, कम क्रिया विशेषण है। आकाश, फटाफट, तुम, तो आकाश क्या है? संज्ञा है, फटाफट क्रिया विशेषण है, और तुम क्या है? सर्वनाम है। तो आज हमने क्या सीखा? तो सर्वनाम क्रिया विशेषण मीन्स जो क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? क्रिया विशेषण कहते हैं। और क्रिया विशेषण के भेद कितने होते हैं? चार भेद होते हैं। कौन से कौन से? स्थानवाचक, परि, परिमाणवाचक, कालवाचक एवं रीतिवाचक क्रिया विशेषण। ये क्रिया विशेषण के चार भेद हैं। निम्नलिखित वाक्यों में क्रिया विशेषण रेखांकित करें। उदाहरण देखें। मोहन प्रतिदिन पढ़ता है। प्रतिदिन क्या है? क्रिया विशेषण है। सीता बाहर खेल रही है। बाहर क्या है? क्रिया विशेषण है।
दादी माँ धीरे धीरे चलती है। राम ने घड़ी वहाँ रखी है, वहाँ। क्या तुम कल लौटोगे? कल कल क्रिया विशेषण है। अंदर जाकर काम करो, अंदर क्या है? क्रिया विशेषण है। मनु ने तरबूज कम खाए, कम क्या है? क्रिया विशेषण है। तुम जल्दी जल्दी चलो, जल्दी जल्दी क्या है? क्रिया विशेषण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कोष्टक में से उचित क्रिया विशेषण चुनकर रिक्त स्थान भरे। तो देखो, मेज के डैश डैश किताब रखी है, तो मेज एक या ऊपर, कौन सा सही क्रिया विशेषण आएगा यहाँ पर? ऊपर, ऊपर, मेज के ऊपर किताब रखी है। खरगोश कहाँ तेज, तो खरगोश तेज दौड़ता है, तो कौन सा क्रिया विशेषण आएगा? तेज दौड़ता है। डैश डैश आकर बैठो, इधर बहुत, तो इधर आकर बैठो, इधर आकर बैठो। तुम पास अब, तुम अब जा सकते हो, यहाँ पे कौन सा क्रिया विशेषण आएगा? अब। डैश डैश करोगे वैसा भरोगे, जैसा अब, कौन सा क्रिया विशेषण आएगा? जैसा करोगे वैसा भरोगे। राम दो अचानक दो दोपहर, तो यहाँ पे कौन सा क्रिया विशेषण आएगा? राम डैश डैश की गाड़ी से दिल्ली चला गया, तो दोपहर की, अचानक की गाड़ी नहीं होती है, तो कौन सी गाड़ी से गया वो? दोपहर की गाड़ी से दिल्ली चला गया। डैश डैश काले बादल घिर आए, नीचे अचानक, तो कौन सा आएगा यहाँ पे? अचानक, अचानक काले बादल घिर आए। मेरे पास डैश डैश खिलौने हैं, कम वैसा, तो क्या आएगा यहाँ पे? मेरे पास कम खिलौने हैं, कम एक क्रिया विशेषण यहाँ पे आएगा। निम्नलिखित वाक्यों के लिए सही या गलत का चिन्ह लगाए। तो क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं, सही है। नापतोल या परिमाण बताने वाले शब्द रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते, तो रीतिवाचक नहीं होते, वो परिमाणवाचक होते, तो ये रॉन्ग है। कल, अभी, बाद आदि कालवाचक क्रिया विशेषण है, ये सही है। थोड़ा, अधिक, कुछ आदि स्थानवाचक क्रिया विशेषण है, तो ये रॉन्ग है। समय संबंधी शब्द कालवाचक क्रिया विशेषण है, सही है। Thank you watching my video. Please subscribe my channel and hit the bell icon. You will get new notification.